Hello everyone, welcome again to fine art study. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे प्रसिद्ध चित्रकार,मूर्तिकार धनराज भगत जी के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये जो टॉपिक है ये आपके आने वाले जितने भी आर्ट के एग्ज़ाम हैं, स्पेशली के के वी एस, एन वी एस और डी ट्रिपल एस बी और आपका जो रिसेंटली जो डी ट्रिपल एस बी और ई एम आर एस है उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। तो इन वीडियोस के साथ आप अपनी प्रिपरेशन को तै-, अपनी तैयारी को आप कंटिन्यू रखिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एक तरह से आपका रिवीजन हो जाएगा, इसमें कुछ पॉइंट जो आपको नहीं पता होंगे वो भी आपके ऐड, ऐड हो जाएंगे, आपकी नॉलेज बढ़ेगी। तो वीडियो को पूरा देखें, दोस्तों के साथ शेयर करें। इनका जो जन्म है वो जो है 20 दिसंबर 1917 को हुआ लाहौर में, ठीक है। बटवा-, बंटवारे के बाद फिर ये भारत आ गए थे और इनकी मृत्यु 1988 में हुई थी। ये चित्रकार भी थे और मूर्तिकार भी, लेकिन इनकी जो ज़्यादा प्रसिद्धि है, ज़्यादा ख्याति है, वो मूर्तिकार के रूप में ही हुई थी। जब ये छोटे थे तो इनकी आर्थिक स्थिति, अ, कुछ खास नहीं थी, तो इन्होंने जो है एक अपनी स्कूलिंग के साथ साथ एक मूर्तिकार थे, उनके साथ इन्होंने वर्क, जो वर्क है वो अपना करना स्टार्ट कर दिया था। उसी के बाद फिर इन्होंने, अ, जो है अपना, उम, मु-, अ, कॉलेज में एडमिशन लिया और इन्होंने जो मूर्ति कला की बारीकियां हैं वो सीखी थी। तो इनके जो मूर्ति शिल्प हैं वो यथार्थवादी होने के साथ साथ घनवाद से भी प्रभावित हैं। तो अगर इनकी शैली की बात की जाए, आपसे एग्जाम में पूछा जाए, तो इनकी शैली थी यथार्थवादी शैली। इन्होंने पत्थर, कास्ट, सीमेंट, लकड़ी आदि का प्रयोग करके शिल्प बनाए थे। इन्होंने बहुत सारे मीडियम्स में, बहुत सारे माध्यम में, अलग-अलग माध्यम में इन्होंने वर्क किया था। इनकी एजुकेशन की हम बात करें तो इन्होंने जो है वो नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट, जिसे कि मेयो कॉलेज ऑफ आर्ट का जो कि लाहौर में है, वहाँ से मूर्ति कला में डिप्लोमा प्राप्त किया और फिर यहीं पर इन्होंने अध्यापन कार्य भी किया था। वह दिल्ली महा-, महाविद्यालय में ये विभाग का अध्यक्ष भी रहे और 1977 में ये सेवानिवृत्त हुए थे। इन्होंने पेपर मेसी, अ, पेपर मेसी, धातु, कास्ट, पत्थर, सीमेंट, द-, अ, सिरेमिक आदि माध्यमों से अपने मूर्ति शिल्पों की रचना की। एक तरह से सबसे ज़्यादा, अ, जिन मीडियम्स में काम, अ, किया है उनमें धनराज भगत का नाम प्रमुख है। इन्होंने बहुत ज़्यादा, अ, अलग-अलग माध्यम में काम किया है। अपने जो, अ, मूर्ति शिल्प हैं, जो अपना आर्ट वर्क है वो इन्होंने बनाया था, ठीक है। और इसके साथ ही ये जो हैं, अ, धनराज भगत जो हैं वो भारत सरकार के पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट और फील्ड पब्लिसिटी स्टूडियो में भी इन्होंने कार्य किया था, ये भी आप याद रखिएगा।
आ, ये जो है वो शिल्पी चक्र के भी सदस्य थे। इनके हम सब्जेक्ट्स की बात करें तो शुरुआत में इनके विषय जो है वो विषय और चित्रण जो है वो दैनिक गतिविधियों में शामिल पुरुष और महिलाएँ थीं। बैल को ढालने में, जैसे कि बैल को ढालने में लचीलापन पुरुष की पौरुषता और शक्ति को प्रतिबिंब करता है। मतलब इन्होंने जो है आ, उनके जो हाव भाव हैं, जो एक्सप्रेशन है वो बिल्कुल सटीकता से इन्होंने दिखाने की कोशिश की। उसके बाद के वर्षों में इन्होंने जो है राजाओं और देवताओं की मजबूत छवियाँ बनाने के लिए सरल ज्यामितीय रूप उनकी शैली बने थे। यानी कि जब इन्होंने स्टार्ट किया था तो स्टार्टिंग में इन्होंने जो आदमी, औरत, ये जो आ, मतलब दैनिक जो दिनचर्या होती है, डेली लाइफ होती है, उससे रिलेटेड इन्होंने जो चित्र है वो किया, चित्रण जो है वो किया था। लेकिन उसके बाद इन्होंने जो है राजा महाराजा राजा महाराजाओं की छवियां बनाई थी, तो उनको भी इन्होंने ज्योमेट्रिकल शेप्स में इन्होंने बनाया था। ठीक है, और इनकी जो इन्होंने जो है पेपर मैशी, एल्यूमिनियम, तांबा, पत्थर जैसे कई माध्यमों में कार्य किया, लेकिन उनके अधिकांश काम जो है वो लकड़ी पर हमें देखने को मिलते हैं। और लकड़ी पर भी स्पेशली जो है वो हमें ज्योमेट्रिकल शेप्स जो है वो देखने को मिलती है, यानी कि ज्यामितीय आकृतियाँ जो है वो इन इनके जो लकड़ी के काम है, काष्ठ चित्रण, काष्ठ जो है, काष्ठ शिल्प जो है वो इनके ज्योमेट्रिकल शेप में, ज्यामितीय आकृतियों में हमें वो देखने को मिलते हैं। ये इनके शिल्प की विशेषता थी। धनराज भगत जो है वो दिल्ली शिल्पी चक्र का हिस्सा थे, जो कि आज़ादी के समय एक गठित समूह था। 1949 में ये बना था। इसमें बीसी सान्याल, धनराज भगत, राम कुमार, परमजीत सिंह, सतीश गुजराल और रामेश्वर बूटा भी शामिल थे। बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है, नोट कर लीजिएगा। ठीक है, इनमें से जो आपको आती हैं वो आपका रिवीजन हो जाएगा, बहुत अच्छी बात है। लेकिन इनमें से कुछ पॉइंट होंगे जो आपको नहीं पता होंगे, नहीं याद होंगे, तो वो आप नोट डाउन कर लीजिए, आपके जो नोट्स हैं उनमें ऐड कर लीजिए। और साथ-साथ आपका जो है आपको चीज़ें जो रिकॉल होती रहेंगी, आपका रिवीजन होता रहेगा। ठीक है, इसके बाद हम इनके पुरस्कार की बात करें, इन्हें कौन-कौन से प्राइज़ मिले थे, तो सबसे मेन जो है वो है धनराज भगत को 1977 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। देखिए बाकी के जितने भी प्राइज़ हैं वो आप एक बार न नहीं याद करेंगे तो चल जाएगा, लेकिन जितने भी कलाकार हैं उनके आप जितने उनको जो पद्म पुरस्कार जिन जिनको मिले हैं, जिस सन में मिले हैं, वो आप ज़रूर याद रखिएगा। ठीक है, तो धनराज भगत को 1977 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था।
उसके बाद 1937 और 1945 में Punjab fine art society Lahore द्वारा आयोजित कला प्रतियोगिता में भी इन्हें प्रथम पुरस्कार मिला। 1947 और 49 में all India fine art craft and fine arts and craft society द्वारा आयोजित प्रतियोगिताओं में इन्हें पुरस्कार मिला। 1948 और 49 में दो बार बॉम्बे सोसाइटी पुरस्कार मिला। 1948 में ललित कला अकादमी कोलकाता से स्वर्ण पदक और ललित कला अकादमी नई दिल्ली ने उन्हें 1961 में अपने राष्ट्रीय सम्मान से सम्मानित किया और उन्हें साहित्य कला परिषद दिल्ली से भी राज्य पुरस्कार मिला था। 2010 में राजकीय कला महाविद्यालय चंडीगढ़ में धनराज भगत स्कल्पचर पार्क की स्थापना की गई। मोस्ट इम्पोर्टेंट लाइन है, याद रखिएगा, ठीक है। सबसे पहले तो सन 2010, उसके बाद राजकीय कला महाविद्यालय है चंडीगढ़ में, वहाँ पर इस पार्क की स्थापना की गई। इनके नाम पर एक स्कल्पचर पार्क की स्थापना की गई। इनकी जो एग्जीबिशंस हैं उनकी बात करें तो धनराज भगत ने भारत में आयोजित पहले त्रिवार्षिक जो एग्जीबिशंस है उसमें इन्होंने प्रदर्शनी की थी। 1940 1954 में अखिल भारतीय मूर्तिकला प्रदर्शनी बॉम्बे आर्ट सोसाइटी में, ललित कला अकादमी कोलकाता में, अखिल भारतीय ललित कला और शिल्प सोसाइटी में, नई दिल्ली जैसी दीर्घाओं में भी अनेक प्रदर्शनियों में इन्होंने भाग लिया। तो 1946 में इनकी मूर्तियां नई दिल्ली में अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी में प्रदर्शित की गई थी। जो इंटरनेशनल इंटरनेशनल जो एग्जीबिशंस थी उनमें भी इनकी मूर्तियां प्रदर्शित की गई थी। अब इनके जो चित्र हैं वो बहुत ही फेमस है। इनके मूर्ति शिल्प, तो इनके जो प्रमुख मूर्ति शिल्प की हम बात करें तो आप एक बार नाम देख लीजिए, उसके बाद हम इनके फ़ोटोज़ देखेंगे। तो घोड़े की नालबंदी, ठीक है, इनका मैंने मीडियम नहीं लिखा है कुछ का, तो घोड़े की नालबंदी जो कि बहुत ही ज़्यादा फेमस है। डायरेक्ट क्वेश्चन बनते हैं इनके जो मूर्ति शिल्प है उनसे डायरेक्ट क्वेश्चन बनते हैं, इसलिए आप इनको तो एकदम घोट कर पी जाइए। घोड़े की नालबंदी, ठीक है, पत्थर में बना हुआ है। द किंग, द किस, बांसुरी वादक, सिमे सितार वादक, cosmic man, cosmic man again बहुत ही फेमस है। शीर्षकहीन घोड़ा, मोनार्क श्रृंखला, ये इनकी एक सीरीज थी, ठीक है। अभी इनकी हम वो देखेंगे तो। और लाफिंग फिगर, घर की ओर, शिवा नृत्य, again most important, spirit of work, bull, ये टेराकोटा में इन्होंने इन्होंने देखिए कितने मीडियम में काम किया है। मोस्टली सब आ, सबसे ज़्यादा मीडियम में इन्होंने काम किया है। इनमें आपके प्लास्टर भी, टेराकोटा भी, और टेराकोटा आपको पता होगा क्या होता है, मिट्टी से जो पकी हुई मिट्टी होती है उसे टेराकोटा कहा जाता है, ठीक है। तो आ, मतलब इन्होंने मिट्टी का जो आ, मिट्टी का जो शेप है, जो मूर्ति है वो बनाई और फिर उसे पका दिया जाता है, वो टेराकोटा होती है, तो उसमें भी इन्होंने वर्क किया है। उसके बाद है राजा रानी, पंजाबी दुल्हन, हताशा, ठीक है, हताशा और ये लकड़ी में थी, ठीक है, जीवन वृक्ष, पेपर मेसी में भी इन्होंने वर्क किया है। चित्रकार के रूप में दृश्य चित्रण और इनका झोपड़ी जो चित्र है वो मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ठीक है। चित्रकार के, ये एक चित्रकार भी थे, तो इन्होंने जो है लैंडस्केप चित्रण किया था, लैंडस्केप पेंटिंग की थी, उसमें जो लैंडस्केप है उनमें इनका झोपड़ी जो चित्र है वो सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है। इसका मुझे फ़ोटो नहीं मिला वरना मैं लगाती ज़रूर। अच्छा, तो एग्ज़ाम में जो सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं वो सबसे पहला तो आता है स्टैंडिंग वुमेन का, ठीक है। तो ये एक फिगर है, खड़ी हुई स्त्री और कांस्य में ये बना हुआ है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये देखिए कांस्य में ये बना हुआ है। 1955 में ये बना था। राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय दिल्ली में स्थित है। 63.5 सेंटीमीटर ऊंची है। संगीत में लावण्य को विशिष्ट मुद्रा में प्रदर्शित किया गया है, यानी कि जब आप इसकी शेप देखेंगे तो आपको ऐसे लगेगा कि जैसे आ, मतलब संगीत के टाइम जब डांस करते टाइम हम जो मुद्रा बनाते हैं, ठीक है, तो इस टाइप से, ठीक है ना, तो उस टाइप से इसके भाव दिए गए हैं। तो ये एग्ज़ाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, अच्छे से देख लीजिए इसको। उसके बाद नेक्स्ट है हमारी कॉस्मिक मैन, ठीक है, ये है कॉस्मिक मैन। ओके, तो ये मूर्ति शिल्प जो है वो सीमेंट और प्लास्टर से बनाया गया है। वर्तमान में ये मूर्ति शिल्प ललित कला अकादमी नई दिल्ली में संग्रहित है। यह मूर्ति शिल्प में, इस मूर्ति शिल्प में ज्यामितीय आकार से मानव दिखाया गया है। देखिए इनके जो मूर्ति शिल्प हैं उनमें भी बहुत सिमिलरिटी है, ठीक है। सबसे पहली बात तो सभी, चाहे वो आ, किसी को मतलब सिंबॉलिक रूप में दिखाना हो, ठीक है, या फिर डायरेक्ट कोई एनिमल इन्होंने बनाया है, तो सभी को इन्होंने ज्योमेट्रिकल शेप में बनाया है, चाहे वो किसी भी मीडियम में हो। आगे आप देखोगे कि इन्होंने बुल बनाया हुआ है, ठीक है, और जैसे रावण बनाया हुआ है, तो ये सब इन्होंने ज्योमेट्रिकल शेप्स में बनाए हुए हैं। इस मूर्ति शिल्प में ज्यामितीय आकार से मानव दिखाया गया है, जिसके ऊपरी भाग में चंद्र, अर्ध चंद्रमा स्थित है। तो यहाँ आप देख सकते हैं, ठीक है, ये एक हेड दिखाया गया है, यहाँ पर चंद्रमा दिखाया गया है। यह कॉस्मिक कॉस्मिक सॉरी कॉस्मिक मैन अंतरिक्ष मानव दिखाया, मानव है, ठीक है। तो आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। देखिए आपको दिख रहा होगा पूरा अच्छे से, यहाँ पर इसके पैर और इस टाइप से ये बनाया गया है।
उसके बाद देखिए अगेन एक ये बनाया गया है शीर्षकहीन, एक सेकंड, शीर्षकहीन नहीं है ये मोनार्क है, ठीक है, मोनार्क। इसकी रचना में लकड़ी, ताम्रपत्र और कीलों का प्रयोग किया गया है। लकड़ी, ताम्रपत्र और कीलों का उपयोग इसको बनाने के लिए किया गया है। मोनार्क की श्रृंखला में श्रृंखला में शासक राजा को प्रतिनिधित्व के रूप में प्रदर्शित किया गया है। मूर्ति शिल्प को अलंकृत करने में धातु पत्थरों व कीलों का प्रयोग किया गया है। लकड़ी में खुदाई कर खुरदरापन लिए हुए है। यह मूर्ति शिल्प धनराज भगत के निजी संग्रहालय में सुरक्षित है। इसके बाद देखिए इनके कुछ और प्रसिद्ध जो मूर्ति शिल्प हैं वो भी आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। ये nineteen seventy seven nineteen seventeen में बना था। एक ये मेलोडी है, एक ये वुड स्कल्पचर बनाया हुआ है लिंग राजा 1970 में। ये एक सिंबल्स है 1968 में, ठीक है। तो आप इनको देखोगे कि सबसे ज़्यादा, पहली बात तो सबसे ज़्यादा इन्होंने वुड में काम किया है, दूसरी बात ज्योमेट्रिकल शेप्स हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें अगर आप एक जो है कनेक्ट करके देखेंगे तो आपको चीज़ें बहुत जल्दी याद हो जाएंगी, आपके माइंड में सेट हो जाएंगी कि कौन से आर्टिस्ट का कौन सा वर्क है। आप एक बार मतलब अपने माइंड में सेट कीजिए कि उस आर्टिस्ट ने इस टाइप का काम ज़्यादा किया था, इस सब्जेक्ट पर बनाया या फिर इस इस तरह से उन्होंने काम किया, और फिर उनके चित्र देखिए, उनके द्वारा जो बनाया हुआ आर्ट वर्क है वो देखिए, तो आपको बहुत जल्दी चीज़ें जो है माइंड में आ जाएंगी। अगेन ये एक मेलोडी बनाया हुआ है, स्कल्पचर है। अगेन ये एक शेप बनाया हुआ है, आ, मतलब फिगर बनाया हुआ है, ठीक है। तो इन्हों का जो है देखिए मोस्टली वुड में ही काम है। ये एक फिगर टाइप का दिखाया गया है जिसका एक फ्रंट और बैक दोनों साइड से इन्होंने दिखाया है, ठीक है। ये भी अगेन बहुत फेमस है, क्राइस्ट, रावण, देखिए इसको भी पूरा आ, मतलब सिंबॉलिक टाइप में बनाया गया है। ये हम देख चुके हैं, ठीक है, ये भी हम देख देख चुके हैं। एक ये बहुत इनका फेमस है महाकाल लिंग राजा, ये हम देख चुके हैं 1970 में ये बनाया गया है। मोनार्च, ये एक पोर्ट्रेट, ये देखिए ये इन्होंने एक पोर्ट्रेट बनाया है, मतलब एक यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक फेस का इन्होंने सिंबल दिया है, ठीक है, ईयर, नोज़ वगैरह, मतलब एक फेस टाइप से इन्होंने ये बनाया है और ये भी आपका वुड में बनाया हुआ है। कंस्ट्रक्शन, तो ये देखिए आप ईंटें और इस टाइप से जो आपको देखने को मिलेंगी। ओके, तो ये थे हमारा आज का टॉपिक। ठीक है, I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आएगा और ऐसे ही वीडियो आपको जल्दी जल्दी मिलते रहेंगे और आप अपनी तैयारी अच्छे से कीजिए। Thank you.